क्या आपने कभी ऐसा महसूस किया है कि जीवन बिना किसी वास्त्विक उद्देश के बस कुछ घटनाओं का एक सिलसिला है? Discover how Carl Jung's profound insight might hold the key to finding true meaning in a seemingly meaningless world. जिन्दगी कभी-कभी बहुत confusing लग सकती है. एक ऐसे puzzle की तरह है जिसके कुछ pieces गुम हो. हम meaning ढूंडते हैं, purpose ढूंडते हैं. लेकिन हम उसे ढूंडे कहां? Carl Jung, जो एक famous manovagyanic थे, वो हमें कुछ जवाब देते हैं. वो हमें खुद को समझने में मदद कर सकते हैं. वो इस दुनिया में हमारी जगे खोजने में हमारी मदद कर सकते हैं. Jung का मानना था कि हम सबका अपना एक unique रास्ता होता है. Wholeness का रास्ता, meaning का रास्ता. क्या आप अपने रास्ते को खोजने के लिए तैयार हैं? Ava को खुद को खोया हुआ सा महसूस होता था. वो एक ऐसी नौकरी में फंसी हुई थी, जिसका कोई future नहीं था. एक बोरिंग रुटीन में फंसी हुई थी. उसे खालीपन महसूस होता था, जैसे कुछ कमी रह गई हो. Jung के विचारों ने उसे चेंज करने की हिम्मत दी. Jung का मानना था कि लाइफ नूट्रल होती है. यह हमारी सोच है जो इसे meaning देती है. हम चुनते हैं कि हम दुनिया को कैसे देखते हैं. हम चुनते हैं कि हम events पर कैसे react करते हैं. यह बहुत powerful है. हमारे पास जितना हम सोचते हैं, उससे कहीं ज्यादा control होता है. हम चुन सकते हैं कि हम challenges को opportunities के रूप में देखें. हम चुन सकते हैं कि हम अपने experiences में meaning खोजें. याद रखें, जिन्दगी एक सफ़र है. यह सीखने और बढ़ने के बारे में है. यह अपना रास्ता खोजने के बारे में है. रखेंगाप रखेंगा जड़ते हैं. यह सीखनी एक उको कहाँ music किया नेखें. अजिन वीजाब चुन सकता हैं. वाद वादी एक अपने हैं. यह रादी एक उन्वें लगावावावावावावावावाव. औो सी जाप सिब एको बोग।, औ प्रेशेए अगिशे था नुरिश में परनेश्चिन ए प्रमाःट अपटाब डिली। इनियन ऑफ इन्ट से नूतरा गैन टॉप्रिशिघ इनली । इस आर पिस्वार्थिव द्वार्ट चालॉज। और ते रूर उन्होंप जबर नथा प्रावब एजिए जोल्स को प्रोजब था जबर जरूनिको प्यास्च ei चुण झाय चूसिज्योंख उसी पुछ सिज wellbeing खिर पिर जाह जसाफस्छार services इस ब्सके नहीं कमेंगा presenters इंग और अस्टक उिरेविकर ज़से में कियो देपंगरी इस इस बाख़गेगी कि नबने दिदेज और थो भब झ commitments all the way saam expected some not आ पान आरो टो वीर scrut उलीही किरा आरो लाहा पंस तर रunk इस वर वे अड्रूब्हा लाईज przyEल कि इन बांटार लाई उलाई नांग स के बार आउसवांसे उलीज़ से अ confirming उने हम यस अथ तालेंगर और अटार पॉसे लाईश झालें है look at never. Ask yourself, how can I view this differently? What can I learn from this? By doing so, you empower yourself to try to turn any situation into a stepping stone for personal growth. Life is not just about what happens to us, it's about what we make of it. Embrace this power!! and you'll find that every experience, no matter how difficult,... can contribute to your journey of growth and self-discovery. जेम्स गुस्से से जूज रहा था, वो खुद को अपने पास्ट का शिकार महसूस करता था उसका बच्पन ऐसे पलों से भरा था जिन्होंने गहरे घाव छोड़े थे और वो अकसर खुद को अपने आसपास के लोगों पर भड़कते हुए पाता था रेचल आतम सम्मान की कमी से जूँज रही थी वो खुद को प्यार के लायक नहीं समझती थी उसके दिन सेल्फ डाउट से भरे हुए थे और वो कॉंस्टनली अपनी वैल्यू और दुनिया में अपनी जगह पर सवाल उठाती रहती थी खुज जब रो दूज को दिनके लोगले कि अगम जसक्रवप और बाउट नहीं लागू एटिन ते फिस को एक हैंपनी जस्सेफी ये बीजी हुच बड़कते हैं प्यान और बाले वें सेवब ते ख्रव एंनेस लेश्ट चार्वेश ले लेए एवेश गी बीष़ लने ब जो एक में तो इस नही आज़ादी में जेम्स को गुसे से जूंच रहे लोगों की मदद करने का पैशन मिला। वो एक मेंटोर बन गया जो उन्हें सेल्फ दिसकोवरी के उनके अपने सफर में उनका मार्ग दर्शन करता था। दूसरी और रेचल को आर्ट में अपनी कॉलिंग मिली। उसने अपनी एमोशन को एक्सप्रिस करने और दूसरों को अपने भीतर की सुन्दर्ता देखने के लिए इंस्पायर करने के लिए अपनी क्रियेटिविटी का इस्तिमाल किया। उन्होंने साथ मिलकर दिखाया कि किसी की कहानी को फिर से लिखना किवल अतीत को बदलने के बारे में नहीं है बलकि आशा और संभावना से भरे भविश्य का निर्मान करने के बारे में है। हम सब मास्क्स पहनते हैं। हम दुनिया के सामने खुद के अलग-अलग वर्जिन्स पेश करते हैं। काल यूंग ने इसे पर सोना कहा है। यह वो चेहरा है जो हम फिटिन करने के लिए दिखाते हैं। लेकिन आप जानते हैं अपने असली सेल्फ को छिपाने से हम दुखी हो सकते हैं। हमें अपना मास्क उतारना चाहिए। हमें अपने अथेंटिक सेल्फ को अपनाना चाहिए। इसी तरह हमें ट्रू मीनिंग मिलता है। छोटी शुरुवात करें। अपनी भावनाओं के बारे में इमानदार रहें। अपने असली विचार व्यक्त करें। अपनी इंडिविज्वालिटी को अपनाएं। हम सभी का एक डाक साइड होता है। इसमें हमारे डर, हमारी असुरक्षाएं और हमारे नेगेटिव ट्रेट्स होते हैं। इसमें इंटिग्रेट करना चाहिए। इसका मतलब यह नहीं है कि हम नेगेटिव इंपल्स पर आक्ट करें। इसका मतलब है उन्हें समझना। जब हम अपने शैडो को स्विकार करते हैं तो हम होल बन जाते हैं। आमेपीसमिल ते तब हम्स्यादा तेंक लिधाते हैं। The shadow side is not something to be feared or shunned. It is a part of our psyche that holds valuable insights into our true nature. By acknowledging its presence we can begin to understand the root causes of our fears and insecurities. This process of self-discovery can be challenging but it is essential for personal growth. Meditation and mindfulness practices can be powerful tools in this journey. They allow us to observe our thoughts and emotions without judgment, creating a space for self-reflection. Through these practices we can learn to recognise the patterns and triggers that bring our shadow side to the surface. Therapy can also be an invaluable resource. A trained therapist can guide us through the process of confronting and integrating our shadow. They can provide a safe and supportive environment where we can explore the darker aspects of our personality without fear of judgment. Educating ourselves about the shadow can also be empowering. Reading books on psychology and self-help can provide us with the knowledge and tools we need to navigate this complex aspect of our psyche. Creative expression is another way to engage with our shadow. Art, music and writing can serve as outlets for the emotions and thoughts that we may find difficult to express otherwise. By channelling our shadow into creative endeavours, we can transform it into something beautiful and meaningful. Spending time in nature can also help us connect with our shadow. The natural world has a way of grounding us and reminding us of the interconnectedness of all things. In nature, we can find the peace and clarity needed to face our inner darkness. Ultimately, befriending our dark side is about embracing all parts of ourselves. It is about recognising that our shadow is not our enemy, but a part of our wholeness. When we accept and integrate our shadow, we become more authentic, more compassionate and more at peace with ourselves. This journey is not easy, but it is one of the most rewarding paths we can take. So take the first step, look within and acknowledge your shadow. Embrace it with compassion and understanding. In doing so, you will find a deeper sense of self and a more fulfilling way of living. Remember, the journey to wholeness begins with accepting all parts of who we are. The new dream is important to tell you that dreams are important. They are our unconscious mind's messages. They give us our deepest selves' insights. Don't ignore your dreams. Don't forget their symbols and emotions. Make a dream journal. Lay on your dreams. With the time, you can see patterns. देख सकते हैं, यह पैटन्स आपके डर, आपकी डिजायर्स और आपकी पोटेंशल को रिवील कर सकते हैं। ड्रीम्स आपके जर्नी में आपका मार्गदर्शन कर सकते हैं। क्या आपने कभी कोई मीनिंगफुल कॉइंस एक्सपिरियंस किया है। यूंग ने इसे सिंक्रोनिसिटी का है। यह तब होता है जब अन्रिलेटेड इवेंट्स मीनिंगफुली कनेक्टेड लगते हैं। यह इवेंट्स साइन्स जैसे फील हो सकते हैं, जैसे यूनिवर्स हमें कुछ बताने की कोशिश कर रहा हो। इन सिंक्रोनिस्टी पर ध्यान दो। हो सकता है कि वो आपका मार्ग दर्शन कर रहे हो। उन्हें केवल संयोग समझ कर डिस्मिस न करें। मीनिंग खोजो। हो सकता है कि वो आपको आपके ट्रू पाथ की और ले जा रहे हो। आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है। आप किस लिए स्टैंड करते हैं। आपकी वैल्यूस आपका कंपास है। वो आपको एक मीनिंगफुल लाइफ की और गाइड करती है। अपनी वैल्यूस को आइदेन्टिफाइ करने के लिए समय निकाले। आपके लिए वास्ताव में क्या माइने रखता है ओनेस्टी, क्रियेटिविटी, एडवेंचर, अपने वैल्यूस को और अपने डैस्ट सिसार इंजिस्ट मूंग सिस्ट गाइड करने दे जब आप अपने वैल्यूस के अलाइनमेंट में रहते हैं तो आप फुफिल्ड महसूस करते हैं आपको परपस मिलता है आप मीनिंग वाली लाइफ बनाते हैं जर्नलिंग एक पाउरफुल टूल है यह आपको अपने विचारों और भावनाओं को समझने में हेल्प करता है यह आपकी इनर वर्ड को एक्स्प्लोर करने के लिए एक सेफ स्पेस है फ्रीली लिखें खुद को सेंसर ना करें अपने ड्रीम्स अपने फियर्स अपने होप के बारे में लिखें अपने एक्सपिरियंस पर रिफ्लेक्ट करें पैटर्न को खोजें जर्नलिंग आपको आपके अनकॉंशियस से कनेक्ट करने में मदद करता है इससे आपको प्रफाउंड इंसाइट्स मिल सकते हैं यह आपको मीनिंग के लिए अपना युनीक पात करने के बारे में हैं काल जूंग के इंसाइट्स आपका मार्गदर्शन कर सकते हैं याद रखें आपके पास मीनिंग क्रिएट करने की पावर है अच्छा देखना चूज करें अपने अथेंटिक सेल्फ को अपनाएं अपनी वैल्यूस को फॉलो करें आज ही शुरू करें एक अवज़ धराब मेंग टोड्स प्रसके पर एंग नुरू करें तोदेंग आपकावर्ण सब्सक्राइब कर एज चूंग चोड़ में आट अब खुन आपके अब कर दादिक यार इंड में आ चेल्यूस करने के पादू марव प्रूब कर रहार जा आपके आजुनने को